तो अब मैं अन्य मेहमानों के पास जाती हूँ, लौटूंगी सुधांशु जी, अब थोड़ा सा थांबा। सुजीबेन शाह आपके पास आते हुए, देखिए उसके बाद आशुतोष जी मैं फौरन आपके पास भी आ रही हूँ, आपके पास भी आ रही हूँ महेश जी। सुजीबेन शाह, देखिए ये सच है कि झारखंड पर नहीं उठा रहे हैं सवाल, यहीं पर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन वो कह रहे हैं हम चाहते हैं हर जगह बैलेट पेपर से हो। उनको लग रहा है ये अनरियलिस्टिक है, अप्रत्याशित जीत इसे कहा राहुल गांधी जी ने।
सुधांशु भाई, very well said and good evening to everyone. मैं इतना ही कहना चाहूंगी कि भाई लोकसभा में इलेक्शन हुआ तीन महीने पहले महाराष्ट्र में, तब क्यों उन्होंने ऑब्जेक्शन नहीं लिया? तब all is good, all is fair, सब बराबर। अब तीन महीने के बाद उनकी खुद की लड़ाई की वजह से, उनके खुद में आपसी मतभेद की वजह से रोज नई नई प्रेस कॉन्फ्रेंस एक दूसरे के सामने लेके, लेके आपको ये जनादेश मिला, मान्य करना चाहिए आपको, नंबर वन। नंबर दो, कांग्रेस की खासियत यह है कि फिर वो इलेक्शन कमीशन हो, फिर वो होम मिनिस्ट्री हो, फिर वो सुप्रीम कोर्ट हो, फिर वो अपनी लोकल प्रशासन हो, सब पर सब पर उनकी विशेष टिप्पणी होती है। उनकी सिर्फ विशेष टिप्पणी अपने आप पर नहीं होती। एक भी ऐसा बयान आया हो कि हम सब बैठ के ये तय करते हैं कि महाराष्ट्र को विकास की ओर कैसे लेके जाए, कुछ नहीं। अब देश थक गया है, थक गया है आपकी ये आपके ये विश्लेषण से।
ठीक है, हाँ। ठीक ठीक, महेश हाँ।
नंबर दो, दूसरा नंबर दो, लास्टली नंबर two, according to what polling agent, जिसने हमें सुधांशु भाई ने कहा, वहां काउंटिंग एजेंट भी होते हैं।
हाँ बोले बोले, हाँ हाँ हाँ
जब EVM खोली जाती है, शीट आता है, वहां चेक करते हैं कि भैया कितने वोट डले और कितना टोटल हुआ, वो सब काउंटिंग एजेंट हर पार्टी के वहां उपस्थित होते हैं। उनकी कितनी खराब आदत है अफवाह फैलाने की। महाराष्ट्र में प्रेस कॉन्फ्रेंस ले ली कि भैया पांच लाख वोट गिने नहीं गए हैं और ये तफावत आ रहे हैं। भैया इलेक्शन कमीशन ने तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस ली और कहा कि भाई ये पांच लाख वोट क्यों नहीं ऐड किए, क्योंकि वो बैलेट पेपर के वोट्स हैं और वो गिनती भी दिखाई, यानी तर्क हियरसे पर कुछ नहीं होता, तो सबूत चाहिए प्लीज।
हम्म ठीक है, बिल्कुल। महेश जी एक कमेंट जल्दी महेश जी से।
और प्लीज।
अब महेश जी, और यही लोकसभा चुनाव जो सुजीबेन कह रही है उसी पर जवाब दे दीजिए। उस समय तो स्टेक सबसे हाई था, जब 240 पर बीजेपी अटकी तो जश्न कहां मना था? सबसे ज्यादा कांग्रेस पार्टी के दफ्तर में। आप लोग सब बहुत गदगद थे, खुश थे। तब क्या इनको ये सवाल टेक्निक 99% अल्कलाइन बैटरी हेन थेन तब नहीं समझ में था? महाराष्ट्र चुनाव में खाली वो इस्तेमाल हुआ।
अंजना जी, अंजना जी, मैं इस पर छोटा जवाब बिल्कुल नहीं दे सकता, थोड़ा विस्तार से बात करना चाहूंगा, आप अगर मुझे अलाउ करेंगे तो। सबसे पहला मुद्दा यह है कि अगर EVM हैक नहीं हो सकता तो बैलेट पेपर भी हैक नहीं हो सकता।
अगर EVM के लिए आपको टाइम लगता है, आपको कहना ऐसा है कि बैलेट पेपर पे इलेक्शन लेने के लिए बहुत ज्यादा समय लगता है, उसके रिजल्ट आने में तीन चार दिन लग सकते हैं, तो जब आपने लोकसभा के चुनाव, सुनिए सुनिए, अरे बीच में मत बोलिए प्लीज, जब लोकसभा के चुनाव आपने सात फेजेस में डेढ़ महीने लिए, तब आपको इतनी मैन पावर लगी, इतना समय लगा, वो आपको चला, और रिजल्ट के लिए अगर तीन दिन लगेंगे, मैन पावर ज्यादा लगेगी तो आपको चलता नहीं।
है बिल्कुल भी नहीं।
लोगों के मन में अगर EVM के बारे में संदेह है तो बैलेट पेपर पे क्यों नहीं?
लोगों के मन में मत बोलिए, पार्टियां बोलिए, पार्टियां, हाँ पार्टियां बोलिए।
सुनिए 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 सुनिए, नहीं नहीं अंजना, अंजना जी, हम अंजना जी हम लोगों में जाते हैं, लोगों से बातचीत होती है, सिर्फ पार्टियों की बात नहीं है, लोगों के मन में भी संदेह है।
पर वही लोग हैं जो वोट करने आते हैं, वही लोग हैं जो वोट करने आते हैं।
अंजना जी, अंजना जी मुझे आप कंप्लीट कर, ठीक है ना
मैं भी मैं भी लोगों के बीच में जाती हूँ सर, मुझे आज तक एक व्यक्ति ऐसा नहीं मिला जिसने कहा हो मैं वोट नहीं डालता क्योंकि मुझे EVM पे शक है।
आप, आप अंजना जी, अंजना जी मैं आपको यहाँ पर एक अपील करूंगा, मैं और आप, सुनिए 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 सुनिए, मैं और आप, मैं और आप दोनों साथ में चलते हैं लोगों के बीच में और EVM के बारे में लोगों को सवाल पूछते हैं।
सब गर्व से कहते हैं मैंने वोट किया है। हाँ हम्म।
अगर ऐसा हुआ कि एक भी व्यक्ति EVM पर संदेह नहीं ले रहा है तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। अंजना जी आप जिधर बोलेंगे मैं आपके साथ आने को तैयार हूं।
अरे हमको बहुत लोग मिले हैं जो राजनीति छोड़ने की बात करते हैं, टीवी पे फिर पलट जाते हैं।
सुनिए सुनिए सुनिए, अरे मैं आपको मैं अपील कर रहा हूँ, आप मेरे साथ चलिए ना।
मैं लौट रही हूँ आशुतोष जी, मैं लौट रही हूँ सर। आशुतोष जी,
अंजना जी, अंजना जी मुझे
गलत अफवाह है।
आशुतोष जी, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम सुप्रीम कोर्ट ने भी यही कहा। झारखंड में धांधली हुई, हम तो कह रहे हैं हर जगह बैलेट पेपर करा लो। झारखंड में धांधली हुई, हम तो कह रहे हैं कि भाई EVM ले जाओ और मोदी शाह के घर पे रख दो। सवाल यह है कि हम इतनी बड़ी व्यवस्था के ऊपर इतना बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा रहे हैं, लेकिन जो हमारी, और लोकसभा चुनाव में तो स्टेक सबसे हाई था, 240 पर बीजेपी अटकी और अब वो सरकार चला रही है गठबंधन की, जिसमें वो नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू पर निर्भर है। अगर EVM हैक करना इतना आसान रहता तो ऐसी परिस्थिति बनती। आज जो ये प्रश्न उठ रहा है कांग्रेस पार्टी की तरफ से कि अब हम ballot paper yatra निकालेंगे, क्या ये सही है?
देखिए अंजना जी, इसके इसके दो पहलू हैं और मुझे लगता है कि अगर आप मुझसे सवाल पूछेंगे कि क्या EVM में गड़बड़ी है या EVM को मैनिपुलेट करके चुनाव को जीता जा रहा है, तो मेरा मेरा जवाब एक पत्रकार के नाते ये होगा कि मेरे पास कोई सबूत नहीं, लिहाजा मैं कोई आरोप नहीं लगाऊंगा। और मैं, मेरी लाइन इस बारे में बिल्कुल कंसिस्टेंट है। मेरे पास किसी तरीके का कोई सबूत अभी तक नहीं आया है जिसके आधार पर कहा जा सके कि EVM को मैनिपुलेट किया। ये इसका एक पहलू। अब दूसरा पहलू क्या है, क्या EVM को लेकर लोगों के मन में संदेह है या संदेह? मैं आपको सिर्फ सीएसडीएस का एक सर्वे बताता हूं जो 2024 के लोकसभा चुनाव के समय किया गया था। इसमें सवाल पूछा गया कि क्या सत्ताधारी पार्टी EVM में छेड़छाड़ कर सकती है? जवाब 17% लोगों ने कहा कर सकती है, 28% लोगों ने कहा कुछ हद तक कर सकती है, ग्यारह प्रतिशत लोगों ने कहा ज्यादा नहीं कर सकती है और सिर्फ सोलह प्रतिशत लोगों ने कहा कि EVM में छेड़खानी नहीं कर सकती है। इसका मतलब क्या हुआ, जितने भी लोग पूछे गए थे उसमें छप्पन प्रतिशत लोगों के मन में यह संदेह था कि EVM में थोड़ी बहुत ज्यादा या पूरी हद तक गड़बड़ी की जा सकती है। अब जो प्रश्न खड़ा होता है कि जब ये संदेह खड़ा होता है तो पूरी लोकतांत्रिक प्रक्रिया पर संदेह प्रश्न खड़ा होता है, जो देश की राजनीति के लिए ठीक नहीं है, लोकतंत्र के लिए ठीक नहीं। इसमें मेरा मानना यह है कि इलेक्शन कमीशन को पूरी जिम्मेदारी के साथ इस ये जो सिनिसिज्म है इसका जवाब देना चाहिए और लोगों को संतुष्ट करना चाहिए कि भाई जो आरोप आप लोग लगा रहे हैं वो आरोप गलत है। और मेरी जो तकलीफ इलेक्शन कमीशन से यह कि इलेक्शन कमीशन इस पूरे मसले पर जिस तरीके से खुलकर सफाई देनी चाहिए थी वो नहीं दे रहा है। प्रश्न अब इस बात को लेकर मान लीजिए कि चलिए फर्ज कर लीजिए कि EVM में गड़बड़ी है नहीं गड़बड़ी, हम उस डिबेट में नहीं पड़ते। मान लीजिए अगर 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 विपक्ष ये कहता है और विपक्ष एक स्टेक होल्डर है भारत के लोकतंत्र के अंदर, ऐसा तो है नहीं विपक्ष स्टेक होल्डर नहीं, विपक्ष अगर ये मांग करता है कि बैलेट पेपर से चुनाव होना चाहिए तो उसको कंसिडर करना चाहिए।
ठीक है, इस पर मैं जवाब लूंगी चुनाव आयोग से भी और सुधांशु त्रिवेदी जी से भी, लेकिन दोनों बातों पर जवाब, क्योंकि वो सीएसडीएस के सर्वे में आगे ये प्रश्न नहीं था कि इस वजह से क्या आप चुनाव में वोट डालने जाएंगे या नहीं जाएंगे।
चुनाव आयोग को विपक्ष के साथ बैठ, हाँ हाँ
क्या किसी व्यक्ति के मन में इस हद तक शंका है EVM पर कि वो अपना वोट ही ना डाले, ये बहुत बड़ा हो जाता है, क्योंकि अगर इस तरह की शंका लोगों के मन में है तब तो इसको पूरी तरह से क्वॉश करने की जरूरत है।
देखिए
दूसरा दूसरा आशुतोष जी देखिए, हाईलाइट नहीं होता है, लेकिन ये जो 99 परसेंट वाली बात अभय जी कर रहे हैं उस पर भी चुनाव आयोग ने विपक्ष के हर सवाल का जवाब दिया है। अब इससे ज्यादा वो क्या कर सकते हैं, क्योंकि मैं उनको डिफेंड नहीं कर रही हूं, जो प्रश्न पूछे जाने चाहिए वो आप भी पूछे, मैं भी पूछूंगी, लेकिन 99 परसेंट पर भी, और वो जवाब अभय जी ने भी बताया, EVM power pack is design to support four BUs along with one CU with 2000 votes being cast.
Anjana ji,
उन्होंने पूरा बताया है कि अगर 7.4 वोट्स के नीचे जाता है, दस नाइन्टी नाइन परसेंट डिस्प्ले होता है कैपेसिटी का, बट थोड़ा टेक्निकल आंसर है वो भी हम अपने स्क्रीन पर दिखा देंगे, लेकिन ये जवाब उन्होंने दिया है, ऐसा नहीं है कि चुनाव आयोग विपक्ष के सवालों का जवाब नहीं दे रहा है। छोटा सा जवाब आशुतोष जी दे रहे हैं, फिर अभय जी आ रही है।
अंजना इसके हाँ हाँ देखिए देखिए आपने जो सवाल किया, आ, इस तरीके के ऑप्शन अमेरिका के कुछ राज्यों के अंदर है जहां पोलिंग बूथ पर EVM भी होता है और बैलेट पेपर भी होता है। वहां का नागरिक अगर चाहे तो EVM का इस्तेमाल करे, चाहे वो बैलेट पेपर का इस्तेमाल करे, ये उस, उस नागरिक की अपने डिस्क्रिप्शन पर डिपेंड करता है। पहली बात, इसका मतलब ये ये व्यवस्था है। दूसरा प्रश्न इस बात को लेकर यह है कि अगर EVM को सिर्फ आप आपने एक प्रेस रिलीज जारी की, कांग्रेस पार्टी ने एक एक चिट्ठी लिख दी, इससे काम नहीं चलने वाला। चुनाव आयोग को सारे विपक्षी दलों के साथ आमने सामने बैठकर एक्सपर्ट के साथ इस समस्या का समाधान करना चाहिए, क्योंकि अगर ये संदेह गहराता जाएगा तो भारत की लोकतांत्रिक प्रक्रिया पर सवाल खड़े होंगे। और मैं एक बात और बता दूं सुधांशु जी के लिए कि यह प्रश्न सबसे पहले लालकृष्ण आडवाणी ने 2009 में बैंगलोर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इशू किया था और जीवीएल नरसिम्हा राव ने किताब लिखी थी जिसका प्रस्तावना खुद लाल कृष्ण आडवाणी ने लिखा था। तो इसका मतलब यह कि सर जो पार्टी हारती है, जो जो पार्टी हारती है वो इस तरीके के आरोप लगाती है।
बिल्कुल, और जीवीएल साहब जीवीएल साहब ने किताब लिखी, आडवाणी जी ने, जो पार्टी हारती है वो इसको आड़ बनाती है इसके पीछे छिपने के लिए। क्या इस आरोप में दम नहीं है अभय जी? वरना आप लोग भी चाहते निवारण हो, जल्द से जल्द कोशिश करते और इसको एक एक तार्किक अंत तक ले जाते। सुप्रीम कोर्ट तो आप गए ही थे, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि भाई हाँ फाइव परसेंट जो वोट्स है उनका वीवीपैट से मिलान हो। अब इसके आगे क्या चुनाव दर चुनाव हम यही सुनते रहेंगे?
देखिए, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स पर लंबे समय से बात हो रही। जो तर्क आप हमारे खिलाफ यूज कर रही हैं कि जिन राज्यों में हम जीत जाते हैं वहां नहीं आवाज उठाते हैं, तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए है कि सत्ता।
हमने कोर्ट ने कहा है सर, कोर्ट ने कहा है
हाँ, मैं आपने कहा, कोर्ट ने कहा या भारतीय जनता पार्टी का है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी विपक्ष में होती है तो किताब निकालती है, और जब सत्ता को मैनिपुलेट EVM से जैसा हमारा आरोप है करती है तो एकमात्र दल है जिसको कोई आपत्ति नहीं होती। क्या फर्क पड़ता है अगर देश को प्रजातंत्र में आस्था व्यक्त करनी है तो बैलेट पेपर से। मैं उत्तर प्रदेश का उदाहरण देखिएगा आप, अगर मैं मैंने पूरा केस स्टडी किया है। उत्तर प्रदेश में जब पहली बार विधानसभा के चुनाव हुए उसके कुछ ही महीनों बाद जब हनीमून पीरियड था तब लोकल बॉडी के इलेक्शन हुए। अंजना जी आप हतप्रभ रह जाएंगी, जहां स्थानीय निकाय में बैलेट से वोट हुआ 85% भारतीय जनता पार्टी हार गई, और जहां EVM से हुआ था वहां 100% सीटें जीत गई। एक ऐसा कैसे संभव है एक ही स्टेट में? और 85% रूरल एरिया में हार गई भारतीय जनता पार्टी क्योंकि वहां बैलेट से वोट था। तो अगर शंका इस देश के लोगों को है, जैसा आशुतोष जी ने कहा सीएसडीएस के सर्वे में, मैं जब भी जाता हूं जहां भी ये जब विधानसभा विधानसभा का इलेक्शन हुआ था, जब आदित्यनाथ जी चीफ मिनिस्टर बने थे, उसके कुछ ही दिनों के कुछ महीने के बाद की स्थानीय निकाय के इलेक्शन हुए थे, उसका मैं बात बता रहा हूं।
ये कब की बात कर रहे हैं आप, कौन से साल की बात कर रहे हैं? ये वाला बैलेट पेपर वाला, अच्छा, अच्छा, अच्छा,
मैं जहां भी जाता हूं, जहां ट्रेवल करता हूं, आप विश्वास मानिए वहां पर मुझे जो भी गाड़ी वाला होता है वो कहता है कुछ ना कुछ तो मैनिपुलेशन है भैया। मैं आप कोर्ट में बोलना नहीं चाहता था, लेकिन मैंने चूंकि ये एक डिबेट में देखा है, किसी वरिष्ठ पत्रकार ने बताया है, इसलिए मैं आपके चैनल पर कोट कर देता हूं। मैं नहीं जानता इसकी सच्चाई क्या है, मैं अभी उसकी तस्दीक करूंगा।
नहीं तो फिर मत बताइए, फिर मत बोलिए ना। जब आप खुद ही उस पर संदेह कर रहे हैं, फिर देखिए हम लोगों को अफवाह फैलाने का एक जरिया नहीं बनना चाहिए।
अब कल अच्छा ठीक है, नहीं नहीं संदेह नहीं,
मेरा एक प्रश्न आपसे और है अभय जी, तब आप खुद ही, क्योंकि आप खुद ही कह रहे हैं कि आपको नहीं पता है सच्चाई, तो फिर मत बताइए ना।
नहीं अफवाह नहीं जी जी
मैं आपसे ये कह रही हूँ अभय जी, क्योंकि आप भी सॉलिड फैक्ट्स के साथ बात करते हैं, इसीलिए मैं भी आपसे पूछ रही हूँ।
ठीक है, मैं I agree agree.
आपने अभी कहा ना कि ये खुद ही किताब लिखते थे, आडवाणी जी प्रश्न उठाते थे, लेकिन तब आप सरकार थे, तब आपने भी बैलेट पेपर से वोट कराने की मांग नहीं, मांग नहीं मानी ना। आप करा देते उस टाइम कि खाली फुटबॉल खेलते रहना है।
अंजना जी हमको नहीं, नहीं नहीं फुटबॉल नहीं। अब मनमोहन सिंह जी जैसे नेता जी से ये अपेक्षा नहीं कर सकता है देश, ना भूतो न भविष्यति, कि वो कोई इलेक्शन को इस तरह मैनिपुलेट करेंगे। खैर, आज जब देश में इस बात की शंका है और कई सारे प्रमाण, मैंने कहा ना कि एडीआर तो आप जानती है एक ट्रांसपेरेंट संस्था है जिसने बहुत अच्छे रिसर्च के साथ ये किया। वो डेटा आज भी परसेंटेज डालते हैं, वो एग्जैक्ट वोट नहीं डालते हैं। इनसे कहा एडीआर ने उसमें कि आप 17 सी फॉर्म अपलोड कर दीजिए, चलिए वो कहीं तो कुछ पारदर्शिता को स्टार्ट कीजिए, वो भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने मना कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने भी नहीं कर।
सुधांशु जी, सबकी बातों का जवाब दीजिए, आशुतोष जी से लेकर अभय जी और महेश जी।
वैसे आशुतोष जी ने जिस सीएसडीएस के सर्वे की बात की, उसका सैंपल साइज क्या था, उसमें किस किस सैंपल के कहां कहां के लोग लिए गए थे, वो सारी बात पता होती तो कोई बात होती। और अभय दुबे जी ने अभी क्या बात बोली कि देश की जनता ये अपेक्षा नहीं कर सकती थी कि डॉक्टर मनमोहन सिंह कोई मैनिपुलेशन कर सकते हैं। बिल्कुल देश की जनता को यही अपेक्षा नहीं थी कि डॉक्टर मनमोहन सिंह सरकार चला रहे हैं, सरकार ही कोई और चला रहा था, तो वो सारी अपेक्षाएं सबको पता है कि कैसे होती थी। दूसरी बात मैं कहना चाहूंगा, जिस जमाने में आडवाणी जी ने यह विषय उठाया था उस समय EVM 2004 में पहली बार आई, बहुत सी चीजें होती, मगर क्या कभी इलेक्शन कमीशन ने हैकाथन आयोजित किया था उस समय? नहीं। अभी तो ये इलेक्शन कमीशन ने किया था, बाकायदा सबको पब्लिक नोटिस निकाल के कहा था जो भी आना चाहे आकर EVM को हैक करके बता दे, कोई नहीं आया। तो बिल्कुल जो आप टेक्निकल बात कह रहे हैं उसके लिए चुनाव आयोग ने आपको पूरा मौका दिया था, मगर क्या करें अंजना जी, इन लोगों के तो दिमाग का शक दूरी नहीं कर सकते। ये तो वो लोग हैं अपनी सुविधा के अनुसार कैसे बदलते हैं। पिछले साल जनवरी 23 में, मार्च 23 में राहुल गांधी जी क्या बोले थे इंग्लैंड में जाके, democracy in India has finished. उनसे कहा गया मतलब जुडिशरी भी, yes judiciary is also under pressure. और फिर वही जुडिशरी ने जब राहुल गांधी की सदस्यता बहाल कर दी, ओह ये तो जीत हो गई। वही उसने इलेक्टोरल बॉन्ड का जजमेंट दिया, ओह ये तो लोकतंत्र की जीत हो गई। फिर वही केजरीवाल जी को जेल से बाहर कर दिया, ओह ये तो लोकतंत्र की जीत हो गई। अब भाई जिनका तर्क इस पे आधारित हो कि छोड़िए EVM, तो सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय भी मेरे पक्ष में आएगा तो लोकतंत्र की जीत है और विपक्ष में आएगा तो डेमोक्रेसी फिनिश्ड है। और मैं एक और बात कह दूं, जिनकी तर्क संगत बुद्धि ऐसी हो कि विदेश में बैठकर राहुल गांधी ने कहा हो Muslim League is absolutely secular, I am having no problem about it, but BJP is communal. तो अब इस ढंग की तर्क बुद्धि वालों को कितना समझाया जा सकता है, यह मैं देश की जनता के विवेक के ऊपर छोड़ता हूं, जो देश के हर इंस्टीट्यूशन के ऊपर अपने राजनीतिक।
चलिए, और EVM को लेकर भी जनता के विवेक पर ही छोड़ना पड़ेगा। वक्त इतने की इजाजत देता है। आप सभी का बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।